नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Acchi Tips में बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा गरीब बनाए रखती है यह सात आदतें, भूलकर भी ना करें यह काम। कौन सी है वे आदतें आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों कृपया आप हमारे इस वीडियो को अंत तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना और हमारे इस YouTube channel Acchi Tips को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों, बिना समय को नष्ट किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ ऐसे काम हैं जिनको करने से हमारे जीवन में काफ़ी बुरा होता है, लेकिन कुछ ऐसे काम भी हैं उन्हें करने से काफ़ी अधिक शुभ प्राप्त होता है। हमारी कुछ ऐसी आदतें होती है जिनके कारण हम कुछ गलत कर लेते हैं जो हमारे लिए काफ़ी अधिक बुरा होता है। इसीलिए समय रहते उन गलतियों को सुधार लेना चाहिए जो व्यक्ति गरीब बनाए रखने का कारण बनती है। तो आइए दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसी आदतों के बारे में जिसे तुरंत छोड़ देना चाहिए। नंबर एक, खाना जूठा छोड़ने की आदत। दोस्तों बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको खाना पीना छोड़ने की आदत होती है। यदि आप भी ऐसा करते हैं तो सावधान हो जाएं, क्योंकि ऐसा करने से आप अन्न का अपमान करते हैं, जिससे कि आपसे अन्न देवता नाराज हो जाते हैं। इसीलिए अपने थाली में उतना ही भोजन लें जितना कि आप आराम से खा सकें। नंबर दो, जगह जगह थूकना। दोस्तों आज के समय में आपको बहुत से ऐसे लोग मिलते हैं जो इधर उधर थूकते हुए नजर आ जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ऐसा करने से उस व्यक्ति का चंद्रमा और ग्रहण नीचे चला जाता है। इसीलिए इस आदत को तुरंत सुधार लेना चाहिए। नंबर तीन, बिस्तर को हमेशा साफ बनाए रखना। दोस्तों यदि आप अपने बिस्तर से उठकर बिस्तर को तितर बितर ही छोड़ देते हैं तो ऐसा करना अशुभ माना जाता है। सुबह जागने के साथ ही बिस्तर को सही तरीके से मोड़ कर रख देना चाहिए। नंबर चार, पैरों को साफ रखना। दोस्तों बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपने चेहरे का ख्याल रखते हैं लेकिन अपने पैरों को साफ नहीं रखते। इसीलिए चेहरे को धोने के साथ साथ पैरों को भी धो लेना चाहिए। पैरों को धुलने से क्रोध और गुस्सा हमेशा शांत रहता है। नंबर पाँच, घर में मेहमान को पानी ज़रूर पिलाएं। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दूसरों के घर आए मेहमान को भी अपने घर बुलाकर पानी पिलाते हैं, क्योंकि ऐसा करने से व्यक्ति का मान सम्मान बढ़ता है। नंबर छः, पौधों की देखभाल करना। दोस्तों जो लोग अपने घर में लगे पौधों की देखभाल अपने परिवार की तरह करते हैं वे हमेशा ही अपने कार्य समय पर पूरा करते हैं। और दोस्तों नंबर सात है, घर आते समय कुछ ना कुछ लाना। दोस्तों कभी भी अगर घर से बाहर आए तो लौटते समय कुछ ना कुछ खाने पीने की वस्तु या कोई मिठाई लेकर ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से घर में बरकत आती है। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करते हैं आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस YouTube channel Acchi Tips को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का आइकन आता है उस पर भी क्लिक कर लें ताकि नए नए वीडियो आप सबसे पहले देख सकें और यह बिल्कुल फ्री है।